हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रश्मि और आप देख रहे हैं political science in 10 minutes. आज के इस वीडियो में हम Parts, आर्टिकल और शेड्यूल को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमें इन्हें पढ़ना तो पड़ता है लेकिन इसमें बहुत सारे कन्फ्यूज़न आ जाते हैं। तो आज हम इसे इन्हें डिटेल में देखेंगे और देखेंगे कि इनके बीच क्या अंतर है। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा संविधान दुनिया का सबसे लंबा रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, जिसमें ओरिजिनली 395 Articles, 22 Parts और 8 Schedules थे। और अभी अगर मैं प्रेजेंट टाइम में बोलूँ तो इसमें 104 मतलब 104 से ज़्यादा अमेंडमेंट हो चुके हैं। इसलिए प्रेजेंट टाइम में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में 448 से ज़्यादा आर्टिकल, ट्वेंटी, 25 Parts और 12 शेड्यूल हो चुके हैं। तो हमारा जो संविधान है वो कई Parts, आर्टिकल और शेड्यूल से मिलकर बना है। तो आइए इसे समझते हैं डिटेल्स में। तो अगर मैं Parts की बात करूं, जो संविधान के भाग होते हैं वो संविधान को चैप्टर्स में कैटेगराइज करते हैं और ये भाग कई आर्टिकल से मिलकर बने होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे संविधान का भाग 9 मीन्स पार्ट 9 पंचायत से डील करता है। तो इस पार्ट में जो भी प्रोविज़न होंगे वो पंचायत से रिलेटेड होंगे। वहीं मैंने सेकंड पॉइंट में बताया था कि एक पार्ट जो होते हैं वो कई आर्टिकल से मिलकर बनते हैं। तो मतलब जो Parts, पार्ट 9 में जितने भी आर्टिकल होंगे वो पंचायत से रिलेटेड प्रोविज़न को डील करेंगे। वहीं इस आर्टिकल से रिलेटेड जितने भी डिटेल इन्फॉर्मेशन होंगे वो हमें शेड्यूल में मेंशन मिलेंगे, ठीक है, जिसे हम आगे और अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। वहीं अनुच्छेद मीन्स आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के इंडिविजुअल प्रोविज़न को डील करते हैं, जिसे हम कह, कह सकते हैं कि ये पर्टिकुलर रूल को इंडिकेट करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारा जो आर्टिकल 1 है वो कहता है India that is Bharat shall be a union of states, मतलब इंडिया भारत राज्यों का संघ होगा। अब राज्यों का संघ होगा ये एक प्रोविज़न है जो हमें आर्टिकल 1 में मिलता है, लेकिन राज्यों के संघ में क्या-क्या आएगा, कौन-कौन से स्टेट्स आएंगे, उसका मेंशन हमें शेड्यूल में मिलेगा। तो ये देखने के लिए हमें शेड्यूल में जाना होगा। तो इस तरह हम समझते हैं कि जो आर्टिकल होता है वो एक तरह से इंडिविजुअल प्रोविज़न होता है। वहीं अगर मैं अनुसूची की बात करूं, शेड्यूल की बात करूं, तो एक ऐसा डिटेल्ड कंटेंट होता है जो आर्टिकल में मेंशन नहीं होता है। मतलब आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि शेड्यूल में किसी भी आर्टिकल का वो डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन होता है जो वहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में उस इन्फॉर्मेशन को डिटेल में मेंशन करना पॉसिबल नहीं था, इसलिए उसको अलग से शेड्यूल बना के मेंशन कर दिया गया, ठीक है। वहीं दूसरा, अनुसूची में वो सारी ब्यूरोक्रेटिक एक्टिविटी या कहीं एक्ट से रिलेटेड डिटेल होते हैं जो किसी पर्टिकुलर आर्टिकल के रेफरेंस के रूप में यूज़ होते हैं। इसको मैं एग्जांपल के साथ आपको समझाती हूँ। जैसे कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 80 है वो कंपोजिशन ऑफ राज्यसभा की बात करता है। वहीं अगर आर्टिकल 80 का सेक्शन 2 देखें, मतलब आर्टिकल 80 क्लॉज 2 देखें, तो यहाँ पे जो क्लॉज 2 है वो राज्यसभा में सीट के एलोकेशन की बात करता है। पर एलोकेशन कैसे होगा ये देखने के लिए हमें शेड्यूल में जाना होगा, क्योंकि एलोकेशन कैसे होगा वो हमें आर्टिकल में मेंशन नहीं है, वो हमें शेड्यूल में मेंशन है। इसलिए यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि राज्यसभा के राज्य और संघ राज्यों के प्रतिनिधियों द्वारा भरे भरे जाने वाले स्थानों का आवंटन चौथी अनुसूची में इस निमित्त अंतर्विष्ट उपबंधों के अनुसार होगा। तो यहाँ पे ये मेंशन कर दिया कि अगर आपको इसको डिटेल में देखना है तो आप अनुसूची में चले जाइए। तो ये होता है शेड्यूल, अनुसूची। अब इस स्लाइड में मैं आपको Parts, आर्टिकल और शेड्यूल को पार्ट एक के एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगी। तो जैसे कि पार्ट एक जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का या भाग एक है, वो संघ और राज्यों से डील करता है, यूनियन और इट्स टेरिटरी से डील करता है। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि पार्ट में कई Articles का ग्रुप होता है जो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर को डील करते हैं। तो इसमें आर्टिकल कौन कौन से आते हैं? आर्टिकल वन टू फोर आते हैं, ठीक है। तो ये जो वन टू थ्री और फोर है वो इस पर्टिकुलर पार्ट से रिलेटेड प्रोविज़न को डील कर रहे हैं। लेकिन अगर हमें इसको डिटेल में देखना है, जैसे यूनियन क्या है, स्टेट क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट क्या है, इसको डिटेल में देखना है जो आर्टिकल में मेंशन नहीं है, इसके लिए हमें फर्स्ट शेड्यूल को देखना होगा, पहली अनुसूची को देखना होगा, जिसका डिटेल इन्फॉर्मेशन मतलब पार्ट एक में मेंशन आर्टिकल का डिटेल इन्फॉर्मेशन हमें फर्स्ट शेड्यूल में दिखाई देता है। तो I hope आपको ये जो कन्फ्यूज़न था पार्ट, शेड्यूल और Articles का वो दूर हुआ होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।